आज मैं आपको पनीर से इतनी अमेजिंग, इतनी डिलीशियस, इतनी धमाकेदार रेसिपी बनाना बताऊंगी। गारंटी से कहती हूँ फ्रेंड्स, एक बार इस रेसिपी को बनाकर देख लीजिएगा, इस रेसिपी के फैन हो जाएंगे आप।
तो फिर देरी किस बात की, चलिए फटाफट से मिलके बनाते हैं इस मजेदार सी रेसिपी को।
तो पनीर की इस सुपर डिलीशियस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 200 ग्राम के आसपास घर का बनाया हुआ पनीर लिया है। आप इसके जगह पर मार्केट का भी पनीर यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पनीर को मार्केट से ला रहे हैं तो बटर पनीर का इस्तेमाल करें, यानी कि मार्केट से आप बटर पनीर लाइएगा। बटर पनीर से ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार होती है। तो इस रेसिपी के लिए प्लेन पनीर नहीं लाइएगा, बटर पनीर का इस्तेमाल करें या फिर घर का बनाया हुआ पनीर का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पनीर को मैंने हाथों से मैश कर लिया है। अभी इसे साइड में रखते हैं। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। इधर गैस पर मैंने एक पैन चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच तेल और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे छः से सात छीली हुई लहसुन की कलियाँ, छः से सात काजू, एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने रफली चॉप कर लिया है और एक मीडियम साइज़ के प्याज को भी मैंने रफली चॉप कर लिया है। एक इंच कटे हुए अदरक के टुकड़े और दो हरी मिर्च लेंगे। इन सभी को क्या करेंगे, गरम-गरम तेल में डाल देंगे और अब हम क्या करेंगे, इसे दो मिनट तक इस तरीके से बार-बार चलाते हुए फ्राई कर लेंगे ताकि अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, काजू सारी चीज़ें खूब अच्छे से भुन जाए और इन सारी चीज़ों का कच्चा फ्लेवर निकल जाए। तो इस तरीके से इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे जिससे कि ये सारी चीज़ें चारों तरफ से अच्छे से भुने और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो दो मिनट हो गए मुझे इन सभी चीज़ों को फ्राई करते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गई हैं और इन पर हल्का हल्का गोल्डन लेयर भी आ गया है। तो इन सभी को पैन में इस तरीके से एक साइड कर देंगे और इसमें डाल देंगे एक साइड एक चम्मच बेसन और इसे कुछ सेकंड तक भून लेंगे। फिर इन सभी चीज़ों को एक साथ मिक्स करके दो मिनट तक लो फ्लेम पर भूनेंगे। बेसन इसमें बहुत ही अमेजिंग टेस्ट लेकर आता है और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार होती है। तो बेसन को इस तरीके से बार-बार चलाते हुए भूनेंगे जिससे कि बेसन का कच्चापन पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे दो मिनट मैंने इसे लो फ्लेम पर भून लिया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे साइड में रख देंगे पंखे के नीचे ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे मैंने पंखे के नीचे इसे रख दिया था ठंडा होने के लिए, बहुत ही अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे मिक्सर जार में ऐड कर लेंगे। इसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच पानी जिससे कि ये बहुत ही आराम से पिस जाए, यानी कि पीसने में आसानी हो। और अब हम इसे पीस लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने इसे पीस लिया है। अब आप सबसे पहले इसका टेक्सचर देख लीजिए। इसे हमें इस तरीके से एकदम महीन पीसना है, यानी कि इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बनाना है। तो चलिए अभी इसे साइड में रखते हैं। वापस उसी पैन में ले लेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और, और इसे भी अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून साबुत जीरा और हाफ टी स्पून कलौंजी। ये दोनों इस रेसिपी में बहुत ही अमेजिंग टेस्ट लेकर आते हैं और ये दोनों हमारे डाइजेशन के लिए बहुत अच्छे हैं। इन दोनों को पहले हल्का सा भून लेंगे ताकि इन दोनों का फ्लेवर निकल करके तेल में आए। फिर इसमें डाल देंगे पीसा हुआ मसाला पेस्ट और जार में थोड़ा सा पानी डालकर क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे।
साथ ही में डाल देंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर मसालों को ढक करके तीन से चार मिनट तक पकाएँगे। तो इसमें हमने काजू और बेसन का इस्तेमाल किया है, तो जैसे जैसे मसाले पकते जाएँगे ये ठीक होते जाएँगे और पैन में चिपकते जाएँगे। इसलिए बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते हुए मिक्स करते हुए इसे पकाइएगा, जिससे कि ये सारी चीज़ें चारों तरफ़ से अच्छे से कुक हों और नीचे से एक ही तरफ़ जले नहीं। तो तीन से चार मिनट हो गए मुझे मसालों को पकाते हुए लो फ्लेम पर और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसमें से ऑयल सेपरेट होने लगा है और मसालों का टेक्सचर आप देख सकते हैं पूरी तरह से चेंज हो गया है है ना। मसाले बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। तो बस इसे एक बार और अच्छे से चला लेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे हरा मटर। तो मैंने यहाँ पे वन थर्ड कप फ्रोजन हरा मटर लिया है। साथ ही में डाल देंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। लो फ्लेम पर इसे ढक करके दो मिनट तक और भूनेंगे। ऐसा करने से मिर्च मसालों का फ्लेवर मटर के अंदर बहुत ही अच्छे से चला जाता है और मसालों को पकने के लिए थोड़ा सा टाइम और मिल जाता है, क्योंकि जितने बढ़िया से आप इसको पकाएँगे ना फ्रेंड्स, उतना ही ज़्यादा अमेजिंग हमारी रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पे दो मिनट और मैंने इसे भून लिया और आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से भुन गई हैं और इसमें से ऑयल भी सेपरेट होने लगा है, है ना। और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया क्रीमी क्रीमी लग रहा है। तो बस इसे एक बार और अच्छे से चला लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे मैश किया हुआ पनीर। अब इसे भी अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे और दो मिनट इसे भी भून लेंगे। तो इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप इन सभी चीज़ों को भूनने से ना फ्रेंड्स बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी बनकर तैयार होती है। मतलब इसका टेस्ट इतना बढ़ जाता है ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। जब आप खुद से इस रेसिपी को बनाकर खाएँगे ना तब आपको पता चलेगा बहुत ही अमेजिंग ये रेसिपी बनकर तैयार होती है। और पनीर की तो आपने कई सारी रेसिपीज बनाकर खाई होगी, एक बार मेरे स्टाइल से बनाकर देख लेना फ्रेंड्स, गारंटी से कहती हूँ बिना भूख के भी दो रोटी खा जाएँगे, इतना ज़्यादा ज़बरदस्त ये बनकर तैयार होती है। तो इसे मैंने दो मिनट तक भून लिया है। अब मैंने इसमें डाल दिया है वन फोर्थ कप गर्म पानी। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो ही रखेंगे। अब इसे लो फ्लेम पर ढक करके तीन से चार मिनट तक पकाएंगे।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे क्लिक करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही सुपर डुपर डिलीशियस रेसिपीज देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
तो तीन से चार मिनट हो गए मुझे इसे ढक करके लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये लीजिए friends, wow look at this friends, हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली, आप इसे पनीर मसाला भुर्जी बोल सकते हैं, बन के रेडी है एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। और ये देखने में जितना टेम्पटिंग लग रहा है ना फ्रेंड्स, यकीन मानिए खाने में इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है। तो चलिए थोड़ा सा इसको रेस्टोरेंट वाला टच दे देते हैं। इसमें डाल देंगे एक चम्मच रोस्टेड कसूरी मेथी हाथों से क्रश करते हुए। इसे अच्छे से मिला लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम बंद करके इसे ढक देंगे दो मिनट के लिए, जिससे कि कसूरी मेथी का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला जाए। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली रेस्टोरेंट और होटल से भी बढ़िया मसाला पनीर भुर्जी मेरे स्टाइल से।
एक बार इस रेसिपी को बनाकर देखना फ्रेंड्स, गारंटी से कहती हूँ इस रेसिपी के फैन हो जाएंगे आप। इसे बनाना जितना आसान है, खाने में ये उससे ज़्यादा डिलीशियस लगता है।
और आप
आप इसे रोटी से खाइए या पराठा से, नॉन से खाइए, कुलचा से खाइए या फिर पूरी के साथ खाइए, सबके साथ ये खाने में सुपर अमेजिंग लगता है। तो फ्रेंड्स रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही बहुत ही अमेजिंग एक सुपर डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.